माँ शारदा की पवित्र नगरी मैहर में एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है, जिसमें 10 साल की नाबालिग बच्ची के साथ माँ शारदा प्रबंधन समिति में कार्यरत दो कर्मचारियों ने दुष्कर्म किया। और सिर्फ इतना ही नहीं, इन हैवान ने बच्ची के प्राइवेट पार्ट में लाठी डाल दी, जिससे बच्ची के शरीर से खून बहने लगा। बच्ची को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया। प्राथमिक उपचार के साथ बच्ची को रीवा रेफर कर दिया गया है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। घटना के बाद से मैहर में जन आक्रोश देखने को मिल रहा है। दरअसल मैहर थाना क्षेत्र के अंधेरा टोली में रहने वाली 10 साल की मासूम बच्ची मां शारदा धाम जा रही थी। मां शारदा धाम के पीछे की तरफ से नहर निकली है, जिसके किनारे से गुजरते समय रविंद्र उर्फ रवि चौधरी नामक युवक बच्ची को पकड़ कर ले गया। इसके बाद उसने अपने दोस्त अतुल बड़ोलिया के साथ मिलकर झाड़ियों के पीछे न केवल बच्ची के साथ दुष्कर्म किया, बल्कि उसके प्राइवेट पार्ट में लाठी भी डाल दी, जिससे बच्ची की हालत नाजुक हो गई है। फिलहाल मैहर थाना पुलिस ने दोनों के खिलाफ पास्को एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है और उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इस घटना के बाद मंदिर समिति ने भी आरोपियों को सेवा से हटा दिया है। वहीं इस मामले को लेकर एसडीओपी लोकेश डावन ने कहा कि पीड़िता के परिजनों की शिकायत के आधार पर आरोपियों पर मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे की कार्रवाई की जा रही है। गैंग रेप की शिकार बच्ची के परिवार की आर्थिक स्थिति को देखते हुए कलेक्टर अनुराग वर्मा ने रेड क्रॉस में पचास हजार रुपए की सहायता राशि जारी की।
आज सुबह सात तेईस को सुबह सूचना मिली कि एक लड़की जो करीब जो ग्यारह बारह साल की है वो मिली है। बताया गया कि उसके साथ बलात्कार की घटना हुई है। तो जब तस्दीक कराई गई तो पता चला कि हाँ बलात्कार की घटना हुई है और उसमें आरोपी दो आरोपी हैं जिनको बाद में पुलिस द्वारा अपनी मेहनत से अपनी मेहनत से पकड़ा गया, वो हिरासत में है। बाकी अभी अभी कार्रवाई की जा रही है और लड़की का मेडिकल कराया जा रहा है।
वहीं इस मामले को लेकर अब विपक्ष सरकार पर निशाना साध रहा है। पूर्व सीएम kamalnath ने कहा कि मैहर में छोटी बच्ची के साथ दुष्कर्म की घटना अत्यंत निंदनीय है। प्रदेश में आए दिन बच्चियों के साथ अत्याचार की घटनाओं ने साबित कर दिया है कि शिवराज सरकार बहन बेटियों को सुरक्षा देने में पूरी तरह नाकाम हो चुकी है। मैं मुख्यमंत्री से मांग करता हूं कि बेटी को अच्छे से अच्छा उपचार उपलब्ध कराया जाए और उसे तत्काल एक करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी जाए। वहीं मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने भी इस मामले पर संज्ञान लेते हुए ट्वीट कर कहा है कि मैहर में बेटी के साथ दुष्कर्म की जानकारी मिली है, मन पीड़ा से भरा हुआ है, व्यथित हूं। मैंने पुलिस को निर्देश दिए हैं कि कोई भी अपराधी बचना नहीं चाहिए। पुलिस ने अपराधियों को गिरफ्तार किया है। प्रशासन को निर्देश दिए हैं कि बेटी के समुचित इलाज की व्यवस्था की जाए।
आप देख रहे हैं dakhal news.